What is up YouTube? My name is Aditya and welcome back to my channel The Indian Algo. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी का analysis for 8th of September 2023। And, uh, video शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने Telegram ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है और आप इस चैनल पे नहीं हो, so please go ahead and join the Telegram channel, because अगर आप इस Telegram चैनल को यहाँ पे ज्वाइन करोगे तो आपको जो भी मार्केट की लाइव अपडेट्स है वो यहाँ पे मिलती जाएगी। अ, यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा जो ऑब्जेक्टिव क्या होता है, हम उस हिसाब से फिर ट्रेडिंग भी करते हैं। तो आप इन ऑब्जेक्टिव्स को देख के ये चीजें सीख सकते हो कि प्राइस का वहाँ तक जाना क्यों इंपॉर्टेंट है। लाइव मार्केट में जब आपको कोई पहले से बताएगा कि यहाँ पे एक फेयर वैल्यू गैप है, आप वो देखो, प्राइस वहाँ तक जाएगा। अगर आपको इन क्वेश्चंस का आंसर चाहिए कि कौन सा फेयर वैल्यू गैप काम करता है और कौन सा ऑर्डर ब्लॉक काम करता है, ये आपको लाइव मार्केट में ही मिलेगा। इसका आंसर आपको लाइव मार्केट में ही समझ में आएगा। इसका कोई एक आंसर नहीं है जहाँ पे मैं बोल दूं कि अच्छा ये कंडीशन होगी तो उसके बाद ये वाला जो ऑर्डर ब्लॉक है ये काम करता ही करता है। ऐसा कुछ भी पॉसिबल नहीं है। अगर आपको किसी ऑर्डर ब्लॉक के बारे में जानना है या फेयर वैल्यू गैप के बारे में जानना है, it is very specific to that particular day, और वो उस दिन बहुत अच्छे से काम करेगा जब प्राइस इसी फेयर वैल्यू गैप से आपको एक ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी देगा। तो इन चीजों को समझने के लिए आपको लाइव मार्केट में ये गाइडेंस, ये चीजें थोड़ी सी देखनी पड़ जाती हैं। ऑल्सो, अ, अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो and I will definitely reply to you. चाहे कुछ भी हो जाए, जो भी डाउट हो, मैं किसी चीज को छुपाऊँगा नहीं, जो भी रहेगा I will definitely, uh, give it out to you. All right, so let's move on to the video. Let's, let's start today's video. And आज का टॉपिक है is not just the pre analysis, लेकिन कैसे अपने प्री एनालिसिस को देखने के बाद आप ये आइडेंटिफाई करो कि कल ट्रेड करना है या नहीं। ओके, जैसे कि, अ, अब फ्राइडे है, ठीक है, थर्सडे को हमने बहुत बड़ा मूव देखा। कहीं ना कहीं हम लोग का जो मॉर्निंग का एंटिसिपेशन था, pre analysis video already uploaded है, आप देखना। एक फॉल एक्सपेक्ट किया था, then एक अपमूव एक्सपेक्ट किया था 19,680 तक। 19,680 के बाद जो हमारा सी पैसा बन गया, काम हो गया। उसके बाद भी कहीं ना कहीं बीच में स्कैल्प्स मिले बहुत अच्छे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये चीज समझनी बहुत इंपॉर्टेंट है कि अब जब ये इतना बड़ा मूव हो चुका है तो अब मार्केट नेक्स्ट क्या करेगी। अब जैसे थर्सडे है, अब लोग क्या सोचेंगे कि आज थर्सडे था, आज मार्केट ने इतना मूव किया, कल फ्राइडे है तो कल भी वो इसी माइंडसेट से आती है, वो हर दिन एक माइंडसेट से आते हैं। और उनका माइंडसेट क्या होता है कि आज मैं ट्रेडिंग करूँगा, आज मेरा जो सेटअप मिल गया मुझे तो मैं यहाँ पे शॉर्ट कर दूँगा या यहाँ पे बाई कर दूँगा। लेकिन आप ये भूल जाते हो, मैंने एक वीडियो डाली थी हाई प्रोबेबिलिटी और लो प्रोबेबिलिटी डेज। अगर आप उन दो चीज को फॉलो करोगे तो आपको समझ में आएगा कि आज का दिन भले ही हाई प्रोबेबिलिटी था, it was very nice to trade. अगर आपने आज के दिन पैसा नहीं कमाया तो फिर कल ट्रेड करने का मतलब नहीं है, बिकॉज इस हफ्ते के जो दो तीन जो ट्रे, ट्रेडिंग डेज होते हैं जो काफी हाई प्रोबेबिलिटी होते हैं वो ऑलरेडी खत्म हो चुके हैं। सो, अभी आपका नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव क्या है? आपका नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव ये है कि अगर प्राइस ऑलरेडी इतना मूव कर चुका है, ओके, अगर प्राइस ऑलरेडी इतना मूव कर चुका है तो कल मोस्टली जो आपका एएम सेशन होता है ना वो साइडवेज हो जाएगा। आपका एएम सेशन साइडवेज हो जाएगा। अगर आप एएम सेशन में ट्रेडिंग कर रहे हो कल, अगर आप एएम सेशन पे ट्रेडिंग कर रहे हो कल, मतलब एट सितंबर को अगर आप एएम सेशन में ट्रेडिंग कर रहे हो, बिकॉज ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, ये न्यूयॉर्क का टाइम जोन है, अगर मैं इंडियन टाइम जोन में जाऊँ तो ये वीडियो अभी बन रही है रात के तीन बजे। ओके, सो अगर आपका एएम सेशन अगर आप कल एएम सेशन में ट्रेडिंग कर रहे हो तो आप डेफिनेटली फंस जाओगे, क्योंकि इतने बड़े मूव के बाद बहुत हाई <coughs> सॉरी बहुत हाई चांसेस है कि प्राइस एएम सेशन में मूव नहीं करेगा। प्लस कल क्या है, कल फ्राइडे है, मतलब आज फ्राइडे है, एंड अगर आप थर्सडे को इतना बड़ा मूव देख लेते हो तो फ्राइडे प्राइस डेफिनेटली मूव नहीं करता है। There is a very high chance, 90% chances है कि फ्राइडे का जो दिन होता है वो कंसोलिडेशन में चला जाता है। तो जब ये चीजें आपको पता होती है, इन चीजों से आप ये आइडेंटिफाई कर सकते हो कि कल अगर मैं कोई भी ट्रेड लूँगा तो उसकी कम चांसेस है कि वो ज्यादा नीचे जाए या ज्यादा ऊपर जाए। ये हर फ्राइडे को नहीं होता है, ये तभी होगा अगर थर्सडे का दिन काफी लंबा था। अगर थर्सडे का दिन काफी प्राइस मूव कर चुका है तो there is a very high chance कि थर्सडे के दिन जो एएम सेशन है वो थोड़ा ज्यादा मूव ना करे, थोड़ा सा ऊपर नीचे करेगा, लेकिन आप उसमें पैसा नहीं कमा सकते। लेकिन आप यहाँ पे देखो, अगर आप ऐसे दिन ट्रेड करने की कोशिश करोगे तो भले ही आप थोड़ी रॉन्ग एंट्रीज ले लो, लेकिन आपका पैसा बन के निकलेगा। अगर आपकी डेली लॉस लिमिट अचीव नहीं हुई है फिर भी आप ट्रेडिंग कर रहे हो तो कहीं ना कहीं you will make more money और you will be break even या आप छोटे लॉस से बाहर आ जाओगे, लेकिन आपका जो पॉसिबिलिटी है इस दिन जीतने का वो ज्यादा हाई होता है। सो सेम वे कल क्या है, कल पॉसिबिलिटी बहुत कम है क्योंकि कल फ्राइडे है। फ्राइडे का मतलब ये नहीं है कि सीधा मार्केट साइडवेज हो जाएगी, नहीं, बिकॉज प्राइस इतना मूव कर चुका है, हाई चांस है एएम सेशन मूव नहीं करेगा। एएम सेशन तो बिल्कुल भी ट्रेडिंग नहीं करनी है। और उसके अलावा अगर मैं कहूँ कि अगर आपको वीकली, यूजली मैं क्या करता हूँ, मैं वीकली टाइम फ्रेम देखता हूँ और मैं डेली टाइम फ्रेम देखता हूँ। अगर मुझे लगता है कि वीकली टाइम फ्रेम पे प्राइस एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह पहुँच चुका है, ओके, तो प्राइस एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह पहुँच चुका है, तो आफ्टर दिस मूव मैं क्या कोशिश करूँगा कि मैं ट्रेडिंग ना करूँ, क्योंकि इसका जो ऑब्जेक्टिव था शायद इस रिजेक्शन ब्लॉक को टेस्ट करने का ऑब्जेक्टिव था। जैसे ही प्राइस ने इसको टेस्ट कर दिया, हो गया, फ्राइडे का हमारा दिन खत्म। अब फ्राइडे को बहुत रेयर चांसेस है कि मूवमेंट आएगा, भले ही इक्वल हाइज यहाँ पे दिख रहे हैं, प्राइस इन दोनों हाइज को भी ले जाए, ओके, हम उसको लेके जाने देंगे, हम कुछ नहीं करेंगे यहाँ पे। डेफिनेटली बहुत अच्छा लग रहा है, वो इक्वल हाइज इजीली प्राइस उसको लेके जा सकता है, लेकिन हम कुछ नहीं करेंगे बिकॉज ऑलरेडी थर्सडे को मार्केट इतना मूव कर चुका है। तो आप कब तक कुछ नहीं करोगे, स्पेशली आप एएम सेशन में तो कुछ भी नहीं करने वाले हो, आप एएम सेशन में कुछ भी नहीं करोगे। ज्यादा से ज्यादा चांसेस क्या है कि आप पीएम सेशन में जाके अगर प्राइस आपको दिखा रहा है कि कोई बुलिश ऑर्डर फ्लो है, बुलिश डिलीवरी है, पीएम सेशन मतलब एक बजे या डेढ़ बजे के बाद आपको दिख रहा है कि हाँ प्राइस अब यहाँ से इन हाइस को लेके जा सकता है, तो ही आप इसमें ट्रेडिंग करोगे, नहीं तो नहीं करोगे। Because as I said market already move कर चुकी है। सो मेरा एक रूल है, अगर थर्सडे को मार्केट ऑलरेडी इतना मूव कर चुकी है तो हम फ्राइडे को ट्रेडिंग नहीं करेंगे, और अगर फ्राइडे को मार्केट इतना मूव कर देती तो मैं शायद मंडे को ट्रेडिंग नहीं करता। इन पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। और कब कब मैं ट्रेडिंग नहीं करता, अगर आने वाले एक या दो दिन में कोई बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, जैसे आरबीआई हो गई या कोई ग्लोबल इवेंट हो गया जो इफेक्ट कर सकती है चीजों को, उससे पहले मार्केट क्या होती है, थोड़ा साइडवेज में हो जाती है। सो, ऐसे पॉइंटर्स पे अगर आप ट्रेड ना करो तो बेस्ट होता है। ऑल्सो अगस्त का महीना जो होता है वो थोड़ा सा मेसी होता है, जैसे लास्ट मंथ था तो हमने, मैंने पहले ही इंटीमेट कर दे दिया था, इंटीमेशन दे दिया था Telegram पे कि अगस्त का महीना बहुत खराब जाने वाला है। अगर आप अगस्त के प्राइस एक्शन देखोगे और सितंबर के स्टार्ट होने के बाद जो प्राइस एक्शन देखोगे उसमें आपको काफी डिफरेंस दिखेगा। आप देखोगे कि सितंबर में एटलीस्ट प्राइस मूव तो कर रहा है, अगस्त में जो एएम सेशन में अगर प्राइस नहीं मूव करता है तो कैसी गंदी गंदी कैंडल बनती है, गंदी एज एन बहुत ही चॉपी कैंडल्स बनती है जो कि ट्रेडेबल नहीं हो पाती है। अगर आप वो अवॉइड नहीं कर पाए तो आपने बहुत पैसा लूज किया होगा अगस्त के महीने में। ओके, और प्राइस कहाँ पे कंसोलिडेट करता है, अगर आपके पास कोई इक्विलिब्रियम की एरिया है और प्राइस वहाँ पे जाके रुक गया है तो डेफिनेटली प्राइस वहाँ पे कंसोलिडेशन में चला जाएगा एंड देन वहाँ पे ज्यादा टाइम स्पेंड करेगा। ये चीजें आपको धीरे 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 पता चलेंगी जैसे जैसे आप डेली एनालिसिस देखोगे। Alright, yes, so this is it for today's video guys. We are not going to trade anything. जैसे ही आपको इन चीजों का पता चलेगा कि कब आपको स्टॉप करना है, कब आपको ट्रेडिंग करनी है, तब आपकी जो डिफरेंसेस होगी हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड्स में और लो लो प्रोबेबिलिटी ट्रेड्स में वो काफी अच्छी हो जाएगी। So this is where I end the video guys. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर, अ, इस चैनल को सब्सक्राइब करना, share this video as much as you can, like this video. Thank you.